नमस्कार दोस्तों, welcome to the GS world. दोस्तों आज है 31 जुलाई और आज मैं आपसे UP Lekhpal का जो अभी अभी पेपर हुआ है उसके क्वेश्चंस के आंसर्स बताऊंगी। तो सबसे पहले हिंदी के पेपर से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन का आंसर होगा बी, यानी कि अनुभव की संपत्ति। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करें तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर होगा डी, उपयुक्त सभी। फिर आगे बढ़ते हैं, तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर होगा सी, असफलता को। चलिए आगे बढ़ें, चौथे क्वेश्चन की बात करते हैं तो चौथे क्वेश्चन का आंसर होगा दोस्तों ए, जो असफल होने पर दोबारा प्रयत्न नहीं करते, ये इसका आंसर होगा। फिर आगे बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन पे, तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर होगा सी, कर्तव्य मार्ग पर चलने के आनंद में। चलिए आगे बढ़ते हैं, छठवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो छठवें क्वेश्चन का आंसर भी होगा सी, वीर प्लस अंगना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, सातवें क्वेश्चन की बात करें तो सातवें क्वेश्चन का आंसर है ए, मृत्यु के समीप होना। फिर आठवें क्वेश्चन का आंसर है बी, सलाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, नौवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो नौवें क्वेश्चन का आंसर है मोह और मोद और हर्ष। ठीक है, आनंद शब्द का उचित पर्यायवाची शब्द क्या होगा? मोद और हर्ष। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, दसवां क्वेश्चन, तो दसवां क्वेश्चन का आंसर होगा सी, बहुव्रीहि समास। इसमें क्या उत्तर होगा? बहुव्रीहि समास। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवें क्वेश्चन को देखते हैं तो ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर होगा डी, संबल। इनमें से पूछा गया था कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है, तो कौन सा शब्द नहीं है? संबल। चलिए आगे बढ़ते हैं, बारहवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर है बी, कृपण और दाता। चलिए आगे बढ़ते हैं तेरहवें क्वेश्चन की, तो तेरह क्वेश्चन तेरहवें क्वेश्चन का आंसर होगा ए, जीवन जीवन पति का समानार्थी शब्द क्या होगा? यमराज। फिर चौदहवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा दोस्तों? चौदह चौदहवें क्वेश्चन का आंसर होगा अतीन्द्रिय, यानी कि ए। पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर देखते हैं तो पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर होगा विवाह। फिर उसके बाद सत सोलहवें क्वेश्चन की बात करते हैं तो सोलहवें क्वेश्चन का आंसर होगा बी, यानी कि पंखे। ठीक है, सत्रह क्वेश्चन देख लेते हैं तो सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर होगा सी, दुह प्लस शासन। दुशासन का संधि विग्रह क्या होगा? दुह प्लस शासन। दुस प्लस शासन नहीं होगा दोस्तों, दुह प्लस शासन होगा। ठीक है, अठारह क्वेश्चन देखते हैं तो अठारहवें क्वेश्चन का आंसर होगा सी, यानी कि इसमें पूछा गया था निम्न में से किस शब्द का वर्तनी सही है, तो इस इसमें इनसे इसमें आंसर होगा ललायित। क्या होगा? ललायित। चलिए आगे बढ़ते हैं, उन्नीस क्वेश्चन की बात करते हैं तो उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर है सी, उज्ज्वल। इन शब्दों पर विचार करने की बात की गई थी तो इसका आंसर है सी, सॉरी यहाँ पर विस्मरण होगा, यहाँ पे विस्मरण उत्तर होगा इसका, उन्नीस का उत्तर होगा विस्मरण, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम अपने बीस क्वेश्चन पे आते हैं तो बीसवें क्वेश्चन का आंसर होगा दोस्तों बी, समान प्रवृत्ति वाले ही एक दूसरे की सराहना करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, इक्कीस क्वेश्चन की बात करें तो इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर होगा ए, कर्म कारक।
फिर बाईस क्वेश्चन की बात करते हैं तो बाईसवें क्वेश्चन का आंसर होगा बी, प्रातःकालीन सूर्य सिंदूर, ठीक है। तेईस की बात करते हैं तो तेईसवें क्वेश्चन का आंसर होगा सी, क्या होगा आंसर होगा सी, अनेकों लोग। फिर चौबीस, चौबीसवें क्वेश्चन की बात करें तो चौबीसवें क्वेश्चन का आंसर होगा डी, अक्षर, ठीक है। अब हम हिंदी का लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो लास्ट क्वेश्चन का आंसर है डी, आ, मतलब यहाँ पे वो पूछा गया था तो इसका आंसर होगा डी, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, चारों। चलिए, तो ये हमने हिंदी के क्वेश्चन पेपर की बात कर ली। अब हम जीके की बात करते हैं। चलिए, हाँ, तो चलिए और जीके के क्वेश्चन पेपर की बात करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, सबसे पहले क्वेश्चन का आंसर होगा सी, एन एच टू, ठीक है। फिर दूसरे दूसरे क्वेश्चन यानी कि फिफ्टी टू क्वेश्चन की बात करें तो बावनवें क्वेश्चन का आंसर होगा बी, थारू। और यहाँ पे पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किस अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है, तो कौन सी है, थारू जनजाति, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम तिरपन क्वेश्चन की तरफ, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी, नौ होगा, ठीक है। और हम फिफ्टी फोर क्वेश्चन की बात करते हैं तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा बी, कृषि। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, अब हम 55 क्वेश्चन की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में आईटी शहर कहाँ स्थापित किया जा रहा है, तो इसका उत्तर होगा लखनऊ। सही उत्तर क्या होगा दोस्तों, लखनऊ, ऑप्शन नंबर सी। फिर हम 56 क्वेश्चन की बात करें तो इसका उत्तर होगा बी, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं हम 57 क्वेश्चन पे, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ए, निम्नलिखित में से किसे उत्तर प्रदेश के मंदिरों मंदिरों के शहर के रूप में जाना जाता है, तो बनारस को, वाराणसी को। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम अब अब हमने अब हमने अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है fifty eight, fifty eight question का आंसर होगा दोस्तों ए, ठीक है। ये आप देख लीजिए, इसका आंसर होगा option number A, B C D A, ठीक है, ये इसका सीक्वेंस होगा, ठीक है। फिफ्टी नाइन क्वेश्चन की बात करते हैं तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ऑनलाइन खरीदा खरीदारी करके। आप कंप्यूटर वायरस का पता कैसे लगा सकते हैं, तो ऑनलाइन खरीदारी करके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम अब हम अपने अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो हमारा जो साठवां क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डू डी, प्रदूषण और खपत में कमी आ जाएगी। चलिए सिक्सटी वन क्वेश्चन की बात करें तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रिधम ममानिया, ठीक है, रिधम ममानिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम अपने अगले क्वेश्चन की बात करें सिक्सटी टू, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, हैदराबाद। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, सिक्सटी थ्री क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चीन। फिर उसके बाद सिक्सटी फोर क्वेश्चन का आंसर होगा option number B, Rabindranath Tagore. Subhash Chandra Bose को देश नायक किसने कहा था, रविंद्रनाथ टैगोर ने। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं हम सिक्सटी फाइव, तो अगला क्वेश्चन का आंसर होगा सिक्सटी फाइव क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कनाडा, ठीक है। सिक्सटी सिक्स की बात करें तो सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन का आंसर होगा option number A, article nineteen. Sixty seven question की बात करें तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सिक्किम, ठीक है। सिक्सटी एट की बात करें तो सिक्सटी एट क्वेश्चन का आंसर होगा option number A, electronic funds transfer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सिक्सटी नाइन क्वेश्चन की बात करते हैं।
तो सिक्सटी नाइन क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, चिकित्सा, मेडिसिन, ठीक है। फिर सत्तर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, पंच, पांचवी पंचवर्षीय योजना, ठीक है। फिर हम अब हमने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो सेवेंटी वन क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। फिर हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो सेवेंटी टू क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा? Option number D, Lord William Bentinck. फिर तिहत्तर क्वेश्चन की बात करते हैं तो तिहत्तर क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्राथमिक क्षेत्र यानी कि प्राइमरी प्राइमरी सेक्टर, ठीक है। सेवेंटी फोर क्वेश्चन की बात करें तो सेवेंटी फोर क्वेश्चन का आंसर होगा option number A, thirty six to fifty one, ठीक है। अब हम अपने आखिरी क्वेश्चन की बात करते हैं सेवेंटी फाइव, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, दांडी, ठीक है। तो ये आपकी हिंदी और जीके के क्वेश्चन आंसर की मैंने बात बात की। अब इसके बाद मैं आपके लिए अगला वीडियो प्रोवाइड करूंगी जिसमें मैं अगले सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर की बात करूंगी। धन्यवाद दोस्तों।